खत्म हुआ प्रैक्टिस मुकाबला, धोनी, रायडू, उथप्पा समेत कई खिलाड़ियों का आया तूफान। इस वीडियो को पूरा जरूर देखें। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आप भी चाहते हैं कि Chennai Super Kings आईपीएल 2022 का खिताब जीते तो इस वीडियो को एक लाइक करना ना भूलें। आईपीएल 2022 की शुरुआत 26 मार्च से हो रही है। आपको बता दें Chennai Super Kings ने अपनी तैयारियां शुरू कर दी हैं। आपको बता दें सूरत में इस समय महेंद्र सिंह धोनी के अलावा रॉबिन उथप्पा, अंबाती रायडू, तुषार देशपांडे, के एम आसिफ, Rajvardhan Hangargekar जैसे खिलाड़ी प्रैक्टिस कैंप का हिस्सा हैं। Chennai Super Kings आईपीएल 2022 के लिए जमकर मेहनत कर रही है और सभी खिलाड़ी जमकर पसीना बहा रहे हैं। इसी बीच ट्रेनिंग सेशन के चौथे दिन चेन्नई के सभी खिलाड़ियों ने एक प्रैक्टिस मुकाबला खेला था। ये प्रैक्टिस मुकाबला सभी खिलाड़ियों ने आपस में खेला, जहां पर सभी खिलाड़ियों ने मिलकर दो टीमें बनाई थीं। इस प्रैक्टिस मुकाबले में कई खिलाड़ियों ने शानदार प्रदर्शन किया। कप्तान महेंद्र सिंह धोनी काफी अच्छी लय में दिखाई दिए। MS Dhoni ने सिर्फ 23 गेंदों पर 41 रनों की पारी खेली। इसके अलावा 19 वर्षीय युवा ऑलराउंडर खिलाड़ी Rajvardhan Hangargekar का शानदार प्रदर्शन देखने को मिला। आपको बता दें ये वही ऑलराउंडर हैं जिन्होंने हाल ही में अंडर 19 वर्ल्ड कप में धमाल मचाया था। हंगरगेकर ने निचले क्रम में आकर 16 गेंदों पर 32 रनों की पारी खेली। इसके अलावा गेंदबाजी में 2 विकेट भी झटके। इस अभ्यास मुकाबले में के एम आसिफ को 2 विकेट तो वहीं तुषार देशपांडे को 3 विकेट मिले। आपको बता दें आईपीएल 2021 का खिताब Chennai Super Kings ने जीता था और ये टीम एक बार फिर से अपने खिताब को बचाने के लिए मैदान पर उतरेगी। आपको क्या लगता है, क्या Chennai Super Kings आईपीएल 2022 का खिताब जीत पाएगी या नहीं? आप अपनी राय नीचे कमेंट करें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें।